गुड मॉर्निंग बच्चों, myself B S Meena from government PG college Jhalawar. आज हम खाद्य श्रृंखला के बारे में अध्ययन करेंगे। खाद्य श्रृंखला मतलब कि Food Chain, श्रृंखला मतलब कि एक चैन। तो यहाँ पर हम देखते हैं किसी इकोसिस्टम में विभिन्न पोषक स्तरों, जैविक घटक की ऐसी श्रृंखला जिसके द्वारा एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर के मध्य ऊर्जा या भोजन का स्थानांतरण होता है, उसे Food Chain कहते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपल में the Food Chain मतलब कि the sequence of living organism in a community in which one organism consume another organism to transfer food energy. तो हम यहाँ पर देखते हैं Food Chain के अंदर जो हम देखते हैं एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है, मतलब कि उसे खाता है फूड के फॉर्म में, जिससे उसे फूड भी मिलता है और एनर्जी मिलती है। तो हम देखते हैं यहाँ पर जो है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल तक, मतलब कि फर्स्ट से नेक्स्ट ऑर्गेनिज्म, तो यहाँ पर एक दूसरे को खाने की वजह से मतलब उन्हें एनर्जी, ऊर्जा और साथ में फूड मिलता रहता है। तो ये प्रोसेस क्या है, मतलब कि एक चैन हो जाती है पूरी, तो जिसे हम Food Chain कहते हैं। इसमें जो एनर्जी का स्थानांतरण है वो यूनिडायरेक्शनल, मतलब एक दिशीय होता है। तो यहाँ पर हम मेनली आज देखेंगे टाइप ऑफ Food Chain. तो यहाँ पर three type of Food Chain है। एक तो grazing Food Chain, second parasitic Food Chain, third saprophytic Food Chain. तो इन तीनों Food Chain के अंदर अगर हम देखें तो शुरू की दोनों जो Food Chain है, एक तो है यहाँ पर सैप्रोफाइट, सेकंड है पैरासाइट, और ये दोनों Food Chain सनलाइट पे डिपेंड करेंगे। जबकि जो थर्ड Food Chain है सैप्रोफाइटिक Food Chain, जो कि डेड और डिकेइंग मैटर मतलब कि ऑर्गेनिक मैटर पे डिपेंड करेंगी। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो सैप्रोफाइटिक Food Chain है वो सनलाइट पे डिपेंड नहीं करती। तो हमने देखा ग्रेजिंग Food Chain. तो ग्रेजिंग Food Chain क्या है, छोटे जीवों से स्टार्ट होकर बड़े जीवों की तरफ जाती है। तो ये Food Chain सूर्य के प्रकाश पर निर्भर करती है। इसमें प्रत्येक पोषक स्तर पर जीवों की संख्या मतलब कम होती जाती है, लेकिन आकार बढ़ता जाता है, अर्थात यह छोटे जीवों से प्रारंभ होकर बड़े जीवों की तरफ चलती है। जैसे हम देखते हैं ग्रास, ग्रास को खाता है ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर के बाद इसको खाएगा यहाँ पर फ्रॉग, और फ्रॉग को खाएगा स्नैक। तो यहाँ पर हमने देखा फोर ट्रॉफिक लेवल है। तो यहाँ पर जो घास का है संख्या वो ग्रास हॉपर से ज़्यादा है और ग्रास हॉपर की संख्या फ्रॉग से ज़्यादा है। कहने का मतलब छोटे जीवों से बड़े जीवों की तरफ ये जा रही है, लेकिन यहाँ पर इनकी संख्या कम होती जाती है। जो सेकंड Food Chain है वो क्या है, परजीवी खाद्य श्रृंखला, जिसे हम पैरासाइट, पैरासाइटिक Food Chain कहेंगे।
ये क्या है, सूर्य के प्रकाश पर निर्भर करती है और ये बड़े जीवों से प्रारंभ होकर छोटे जीवों की ओर जाती है। जैसा हम देखते हैं ट्री, ट्री के ऊपर मिलेगी हमें चिड़िया, और चिड़िया, चिड़िया के ऊपर अनेक जू मिलेंगे और अनेक जू के ऊपर अनेक बैक्टीरिया या जीवाणु। तो हम कह सकते हैं ये जो हम देख रहे थे बड़े जीवों से ये छोटे जीवों की ओर जा रही है, लेकिन ये जो हम देखते हैं पैरासाइटिक Food Chain, ये सनलाइट पे डिपेंड करती है। और third type of Food Chain है यहाँ पर सैप्रोफाइटिक Food Chain या सैप्रोफाइट या डेट्रिटस, जो अपघटक जिन्हें हम कहेंगे अपरत, ये सूर्य के प्रकाश पर निर्भर नहीं करती और यह मृत कार्बनिक पदार्थों से प्रारंभ होती है। कहने का मतलब डेड और डिकिंग ऑर्गेनिक जो मैटर है उससे ये प्रारंभ होती है। यहाँ पर हम देखते हैं मृत कार्बनिक पदार्थ, इसको खाएगा अर्थवर्म केचुआ, और केचुआ खाएगा मोर पिकॉक, और मोर को यहाँ पर कैट या डॉग खा सकता है। तो यहाँ पर ट्रॉफिक लेवल हमने देखा है फोर ट्रॉफिक लेवल, लेकिन ये स्टार्ट हुई है डेड और डिकिंग ऑर्गेनिक मैटर से। और ये Food Chain जो सैप्रोफाइट Food Chain है ये सनलाइट पर डिपेंड नहीं करती। इसमें हम देखते हैं अपघटक एवं मानव के कई पोषक स्तर होते हैं। अब इसके बाद दे रखा है खाद्य जाल। कहने का मतलब हम देख रहे थे यहाँ पर एक सिंपल Food Chain होती है, जैसे कि ग्रास, ग्रास को खाता है डियर, और डियर के बाद मान लीजिए टाइगर। एक सिंपल Food Chain है किसी इकोसिस्टम में। और यहाँ पर अगर मान लीजिए डियर की डेथ हो जाती है तो टाइगर तो ग्रास को खा नहीं सकता, और ग्रास का नंबर यहाँ पर बढ़ेगा, और टाई-, टाइगर क्योंकि यहाँ पर डियर नहीं है, डियर ख़त्म हो गए हैं बीच में, तो टाइगर की भी डेथ हो जाएगी और यहाँ पर जो हम इकोसिस्टम है वो स्टेबल नहीं रहेगा। तो खाद्य जाल के अंदर क्या है, बहुत सारी Food Chain होती हैं, कई सारी, और कई सारी Food Chain में जो यहाँ पर जो हम सेकंड ट्रॉफिक लेवल है वो सेकंड ट्रॉफिक लेवल दूसरी Food Chain के फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे भी डिपेंड हो सकता है फूड के लिए। जैसे ग्रास है, ग्रास को खाने के लिए मान लीजिए डियर है और काऊ है और टाइगर है। अब यहाँ पर अगर मान लीजिए डियर की संख्या ख़त्म हो जाती है तो टाइगर का काम काऊ से भी चल जाएगा। तो कहने का मतलब एक से ज़्यादा Food Chain किसी इकोसिस्टम में है तो वो एक नेट लाइक मतलब एक खाद्य जाल बनाती है, और ये जितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है ये जाल, इकोसिस्टम उतना ही ज़्यादा स्थायी होता है, स्टेबल होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं किसी इकोसिस्टम में जब अनेक खाद्य श्रृंखला एक दूसरे से संबंधित होकर एक जाल का निर्माण करती हैं तो उसे खाद्य जाल कहते हैं। किसी इकोसिस्टम में खाद्य जाल जितना जटिल होता है वह इकोसिस्टम उतना ही अधिक स्थायी होता है। खाद्य जाल में खाद्य श्रृंखला के विपरीत भोजन के अनेक वैकल्पिक रास्ते हो सकते हैं। कहने का मतलब अगर एक सिंगल Food Chain है तो वहाँ पर second trophic level first trophic level पे ही डिपेंड रहेगा, लेकिन अगर एक से ज़्यादा Food Chain है तो किसी भी Food Chain का जो सेकंड ट्रॉफिक लेवल या थर्ड ट्रॉफिक लेवल जो हम देखते हैं वो किसी भी Food Chain से भी उसके लिए वैकल्पिक फूड उपलब्ध रहता है। तो यहाँ पर हमने देखा इंटरकनेक्टेड Food Chain, तो बहुत सारी इंटरकनेक्टेड Food Chain एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाती हैं और यहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म के लिए एक से ज़्यादा ऑप्शन है फूड के, तो यहाँ पर इकोसिस्टम हमेशा स्थायी रहेगा। कहने का मतलब अगर कहीं पर सिंगल Food Chain के बजाय अगर फूड वेब वाली कंडीशन है, खाद्य जाल वाली कंडीशन है, तो वो इकोसिस्टम स्थायी होता है। तो आज हमने देखा, जो सबसे पहले फर्स्ट हमने देखा था Food Chain, तो सिंपल Food Chain था जिसके अंदर क्या लिविंग ऑर्गेनिज्म की एक सीक्वेंस थी, एक सीक्वेंस बनती जाती है लिविंग ऑर्गेनिज्म की, जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को कंज्यूम करता है फूड और एनर्जी के लिए, इसे हम कहेंगे Food Chain. लेकिन यहाँ पर हम देख रहे थे Food Chain क्या, type of Food Chain, type of Food Chain, three type of Food Chain, grazing Food Chain, second parasite Food Chain, parasitic Food Chain, और थर्ड है saprophytic Food Chain. First two Food Chain यहाँ पर हम देख रहे थे ग्रेजिंग और parasitic, depend on sunlight, but third Food Chain ये है डिपेंड ऑन डेड और decaying organic matter, saprophytic Food Chain, ये सनलाइट पे डिपेंड नहीं है। फिर इसके बाद हमने देखा खाद्य जाल, फूड वेब, तो इसके अंदर हम बहुत सारी Food Chain है वो इंटरकनेक्टेड है, जिससे यहाँ पर जो मतलब कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन जाती है। तो खाने के क्या है वैकल्पिक, फूड के वैकल्पिक रास्ते यहाँ पर बन जाते हैं, जिससे क्या है ये इकोसिस्टम अगर जहाँ पर फूड वेब पाया जा रहा है वो ज़्यादा स्टेबल रहेगा। तो बच्चों आज हमने Food Chain और फूड वेब के बारे में जाना। तो आप देख सकते हो यहाँ पर Food Chain के अंदर हमने सिंगल Food Chain, जबकि फूड वेब के अंदर कई सारी Food Chain इंटरकनेक्टेड रहती हैं। और ये हमारे जो टॉपिक के लिए से हम देख रहे हैं, मतलब सिलेबस के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये हमें आगे मतलब आप इन्हें अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। चलो बच्चों, thank you.